दोस्तो नोर्मल बस की लेंद लगबग 40 फिट तक की होती है और उसलिए उसे मोडने के लिए टर्निंग रेडियस भी ज़्यादा चाहिए होता है और तो वो ट्राफिक वाले रोड पर इसे मोडना और भी कठीन हो जादा है जैसे कि यहाँ पर तिरूपती के इस वीडियो में ट्राफिक में से निकलते वक्त एक बस कार को बुरी तरह से टक कर मार देती है इसी तरह ये वीडियो तिरुपती पूलिस के द्वारा शेयर की गई है जिसमें ट्राफिक से भरे रोड पर एक दुसरे से आगे निकलने की होड में कार और बस के बीच में थोटा सा एकसिडेंट हो जाता है दोस्तो कार और बस के साथ हुए इस दोनों इंसिडेंट में आपको किसकी गलती लगती है वो कमेंट करके जरूर कहे देखो यार इसे देखकर ये तो मानना ही पड़ेगा कि हर बार बड़े वहिकल वालों की गलती नहीं होती और एक बात कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में भी यह चप गया है कि अगर रोड़ पर कोई एक्सिडेंट होता है तो यकिनन बड़े वहिकल वालों की ही गलती होगी लेकिन दोस्तो हर बार ऐसा नहीं होता दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ऐसी ही वीडियो पसंदे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले थेंक्यू